हेलो स्टूडेंट्स, मैं Dr.Gajendra Purohit और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल जहां पर मैं वीडियोस अपलोड करता हूं for engineering mathematics and BSc. Student, अगर आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जहां पर हायर मैथमेटिक्स पूछा जाता है तो मेरा चैनल आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल है। आज मैं आपके सामने बताने वाला हूं IIT JAM mathematics के लिए एग्जाम पैटर्न क्या रहता है, क्या इंपॉर्टेंट बुक्स है और क्या क्या Topics के क्या क्या वेटेजेस हैं, ये सब मैं आपके सामने डिस्कस करूंगा। तो स्टूडेंट IIT JAM exam के बारे में मैंने दो वीडियोस ऑलरेडी अपलोड कर चुके हैं, तो यहाँ पे आई पे जाके मेरी प्लेलिस्ट को आप देख सकते हैं, प्लस इसका जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में भी दे रखा है, वहां पे भी जाके आप देख सकते हैं। तो स्टूडेंट बात करेंगे IIT JAM 2022 में जो एग्जाम होने वाला है उसमें जो मैथमेटिक्स सब्जेक्ट है उसके लिए क्या एग्जाम पैटर्न रहता है। तो स्टूडेंट एग्जाम का जो टाइम रहता है वो तीन घंटे का होता है और यहाँ पे हमारे पास नंबर ऑफ क्वेश्चन जो होते हैं वो सिक्सटी होते हैं और टोटल हंड्रेड मार्क्स का यहाँ पे एग्जाम होता है, राइट। अब बात करेंगे कि किस किस का लाइक किस टाइप के क्वेश्चंस आते हैं यहाँ पे। तो टोटल यहाँ पे क्वेश्चन पेपर में तीन सेक्शन होते हैं। सबसे पहला जो सेक्शन होता है वो होता है मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस का एंड uh, इसके अंदर थर्टी क्वेश्चंस आते हैं। एंड जो बी सेक्शन होता है वो मल्टीपल सेलेक्ट क्वेश्चन होते हैं, मतलब एक से ज्यादा ऑप्शंस वहां पे राइट होते हैं। एंड जो सेक्शन सी होता है वहां पे न्यूमेरिकल टाइप क्वेश्चंस होते हैं, राइट। मतलब एक न्यूमेरिकल वैल्यू होती है जो आपको वहां पे आ, रखनी होती है, मतलब ये ऑनलाइन एग्जाम होता है तो वहां पे आपको जैसे जो भी आंसर आ रहा है वो आपको वहां पे पुट करना होता है, राइट। अब बात करेंगे मार्किंग, तो इसमें ये जो ए सेक्शन होता है मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में यहाँ पे नेगेटिव मार्किंग होती है, पर जो बी एंड सी सेक्शन है यहाँ पर नेगेटिव मार्किंग नहीं होती है, राइट। बात करेंगे यहाँ पे कि सब्जेक्ट क्या क्या है और क्या क्या उनका वेटेज रहता है। तो यहाँ पे ये सभी सब्जेक्ट होते हैं। सबसे पहला जो सब्जेक्ट है वो Linear Algebra है, जहां पर इसका वेटेज होता है फोर्टीन परसेंट, मतलब चौदह परसेंट के आसपास मार्क्स ये कैरी करता है। उसके बाद Real Analysis सबसे बड़ा Important Topic होता है IIT JAM क्रैक करने के लिए, इक्कीस परसेंट यहाँ पे इसका वेटेज होता है। एब्स्ट्रैक्ट अलजेब्रा है, मतलब ग्रुप थ्योरी है, वो टेन परसेंट का यहाँ पे वेटेज रखता है। मतलब ये तीनों मिलकर लगभग फोर्टी फाइव परसेंट का वेटेज रख लेते हैं, मतलब फोर्टी फाइव परसेंट मतलब फिफ्टी परसेंट जो होता है वो प्योर मैथमेटिक्स का पोर्शन कवर करता है, राइट। उसके बाद जो अप्लाइड है उसमें कैलकुलस ऑफ सिंगल वेरिएबल अट्ठारह परसेंट का वेटेज रखता है, कैलकुलस ऑफ टू वेरिएबल फोर्टीन परसेंट का वेटेज रखता है, वेक्टर कैलकुलस फोर्टीन परसेंट का वेटेज रखता है एंड डिफरेंशियल इक्वेशन इलेवन परसेंट का वेटेज रखता है, right. This is the applied portion, right. तो अगर आपको IIT JAM क्रैक करना है तो आपका प्योर के साथ साथ अप्लाइड भी बहुत अच्छा होना चाहिए, राइट। आगे बात करेंगे कि कौन कौन सी बुक आपको यहाँ पे पढ़नी चाहिए, राइट। तो कोई बुक के लिए काफी स्टूडेंट्स मुझे पूछते रहते हैं कि सर बताइए कौन कौन सी बुक्स यहाँ पे अच्छी होती है। तो मैं बताना चाहता हूं कि Real Analysis के लिए S K Mapa is very good book और यहाँ पे S C Malik and Savita Arora book को भी आप रेफर कर सकते हैं। स्टूडेंट जो हमारे पास एल्जेब्रा है that is group theory, उसके लिए जोसेफ एंड गैलियन की बुक है, वो भी बहुत अच्छी बुक है, और आइना हेस्टन की बुक है, वो भी आप रेफर कर सकते हैं। स्टूडेंट Linear Algebra के लिए हमारे पास विकास बेस्ट एंड विवेक साहनी की बुक अच्छी है, सहाय की बुक अच्छी है। Then एक Linear Algebra की शॉम सीरीज आती है, वो भी बहुत अच्छी होती है। स्टूडेंट यहाँ पे वशिष्ठा की जो बुक आती है वो भी बहुत अच्छी होती है, वो भी आप इन सभी सब्जेक्ट के लिए रेफर कर सकते हैं, राइट। इसमें बात करेंगे वेक्टर कैलकुलस के लिए शॉम सीरीज बहुत अच्छी बुक होती है, बी डी शर्मा की बुक भी है जो कि वेक्टर कैलकुलस के लिए बहुत ही अच्छी बुक मानी जाती है, राइट। इंटीग्रल कैलकुलस की यहाँ पे शॉम सीरीज आती है एंड एक जैन एंड आयंगर की बुक है, बहुत ही अच्छी बुक है, इनको भी आप यहाँ पे रेफर कर सकते हैं। इसमें M D Raisinghania ordinary differential equation की बहुत अच्छी बुक है, राइट। तो इन सभी बुक के जो लिंक्स हैं अमेजोन के, वो मैं आपको यहाँ पे डाल रहा हूँ डिस्क्रिप्शन में, तो आप वहां पे जाके इन सभी बुक को परचेस कर सकते हैं। बात होती है कि कौन कौन से टॉपिक इंपॉर्टेंट होते हैं। तो इसमें हमारे पास Real Analysis के अंदर एक तो सीक्वेंस एंड सीरीज बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, जिसके अंदर सीक्वेंस का लाइक बाउंडेड है, कन्वर्जेंट है, डाइवर्जेंट है, एंड सीरीज के अंदर अलग अलग टेस्ट होते हैं। ये टॉपिक बहुत अच्छा पूछा जाता है। फंक्शन ऑफ वन वेरिएबल में लिमिट, कंटिन्यूटी, डिफरेंशिएबिलिटी है and like mean value theorem है, ये सब है। फंक्शन ऑफ टू वेरिएबल के अंदर हमारे पास वही अगेन लिमिट, कंटिन्यूटी, डिफरेंशिएबिलिटी और ये सब टॉपिक पूछे जाते हैं। पार्शियल डेरिवेटिव है। इसमें इंटीग्रल कैलकुलस के अंदर हमारे पास डिफाइनाइट इंटीग्रल है, देन यहाँ पे सरफेस वॉल्यूम रिवोल्यूशन के लिए साथ सरफेस वॉल्यूम निकालना और भी बहुत सारे अलग अलग टॉपिक्स हैं जो कि यहाँ पे पूछे जाते हैं। इसमें डिफरेंशियल इक्वेशन में फर्स्ट ऑर्डर फर्स्ट डिग्री है, कांस्टेंट कोएफिशिएंट है, हायर ऑर्डर डिफरेंशियल इक्वेशन जिसमें वेरिएशन ऑफ पैरामीटर मेथड आता है सेकंड ऑर्डर के अंदर, तो ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इसमें ग्रुप थ्योरी है जहां पर ग्रुप की डेफिनेशन है एंड साइक्लिक ग्रुप है, अबिलियन ग्रुप है, डीहाइड्रल ग्रुप है, परमुटेशन ग्रुप है, साइलोस थ्योरम है, तो ये भी आप बहुत अच्छा टॉपिक है। इनमें ये सभी टॉपिक पे क्वेश्चंस बनते हैं। इसमें Linear Algebra है जहां पर आप वेक्टर स्पेस है, basis, dimension, rank, nullity, then उसके बाद यहाँ पे आइगन वैल्यूज, आइगन वेक्टर है, केली थ्योरम है, इन सभी टॉपिक्स पे काफी सारे क्वेश्चंस एग्जाम में बन जाते हैं। प्लस मैट्रिक्स की जो प्रॉपर्टी है, डिटरमिनेंट पे बेस भी काफी सारे क्वेश्चंस आते हैं। स्टूडेंट वेक्टर कैलकुलस है जहां पर like vector differentiation and vector integration like Green Stokes theorem and Gauss divergence theorem है। देन यहाँ पे अगर बात करें वेक्टर डिफरेंशिएशन में तो कर्ल है, डाइवर्जेंट है एंड लाइक ग्रेडियंट है, कैसे इसको निकालते हैं, डायरेक्शन डेरिवेटिव्स है, इन पे काफी अच्छे क्वेश्चंस बनते हैं। सो स्टूडेंट जो Real Analysis है यहाँ पर हमारे पास ओपन सेट है, क्लोज सेट है, कॉम्पैक्ट सेट है, बाउंडेड सेट है एंड लाइक इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग, बहुत सारे कंसेप्ट्स पे यहाँ पे क्वेश्चंस बनते हैं, राइट। तो स्टूडेंट ये सभी टॉपिक्स है जो कि आपको अगर IIT JAM क्रैक करना है तो आपको आना चाहिए। प्लस इसका जो syllabus है उसको मैंने यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में डाल रखा है, इसका पीडीएफ का लिंक, तो वो भी आप यहाँ पे जाके देख सकते हैं।